पुलिस की हुई मुठभेड़ बदमाशों ने पुलिस टीम पर की फायरिंग। बुलंदशहर गौकशी कर रहे पच्चीस हजार रुपए के इनामी टॉप दस बदमाश चाँद से पुलिस की हुई मुठभेड़। बदमाशों ने पुलिस टीम पर की फायरिंग। दोनों तरफ से कई राउंड हुई फायरिंग। पुलिस की जवाबी फायरिंग में पच्चीस हजार रुपए का टॉप दस अपराधी चाँद गोली लगने से हुआ घायल। घायल बदमाश को पुलिस ने किया गिरफ्तार। बदमाश के अन्य साथी अंधेरे का फायदा उठाकर हुए फरार। फरार बदमाशों की तलाश में पुलिस कर रही कॉम्बिंग। पकड़े गए इनामी बदमाश चाँद का लंबा है आपराधिक इतिहास। पंद्रह संगीन मुकदमे है दर्ज। पकड़े गए बदमाश के पास से एक तमंचा व कारतूस सहित मोटरसाइकिल, एक गोवंश व गौकशी करने के उपकरण भी पुलिस ने किए बरामद। थाना गुलावठी क्षेत्र के हुसैनपुर गाँव के जंगलों में हुई पुलिस की बदमाशों से मुठभेड़।
बीती रात थाना गुलावटी क्षेत्र में एक पुलिस मुठभेड़ में कुख्यात गो तस्कर चाँद पुत्र नूर इलाही पुलिस मुठभेड़ में घायल हुआ है क्रॉस फायरिंग में और इसके कब्जे से इस घटना में प्रयुक्त असलहे बरामद हुए हैं तथा गोकशी के उपकरण बरामद हुए हैं और एक जीवित बछिया भी बरामद हुई है जिसकी गोकशी के इरादे से इसने अपने साथियों के साथ मिलकर उसको कहीं से ले आया था। उल्लेखनीय है कि ये टॉप टेन का अपराधी है। इसके विरुद्ध पच्चीस हज़ार रुपये की पुरस्कार राशि पूर्व से घोषित थी तथा वर्ष 2020 से लगातार वांछित चल रहा था। इसके विरुद्ध कुल पंद्रह से अधिक मुकदमे पूर्व से दर्ज हैं, जिनमें 2018 में इसके विरुद्ध एनएसए की भी कार्रवाई की गई थी। बहुत ही कुख्यात किस्म का गो गोकशी करने वाला अपराधी है और अपने साथियों के साथ था। इसके अन्य साथी रात में अंधेरे का फ़ायदा उठाते हुए भागने में सफल रहे हैं, जिनके बारे में जानकारी और गिरफ्तारी का प्रयास अलग से किया जा रहा है।